बहू की नौकरानी। प्रेमा की एक ही संतान थी, वो था उसका बेटा वरदान। छोटे से कस्बे में रहने वाला वरदान पढ़ाई लिखाई में काफी होशियार था, इसलिए गरीब परिवार से होने के बाद भी स्कॉलरशिप के दम पर वो बड़े शहर में पढ़ने के लिए चला जाता है और जल्द ही उसकी अच्छी नौकरी भी लग जाती है। कुछ सालों बाद वरदान, माँ जी वहाँ गांव में अकेले परेशान हो जाती होंगी। आप माँ जी को क्यों नहीं कहते कि हमारे साथ आकर यहीं पर रहे?
अरे मैं तो कह कहकर परेशान हो गया, लेकिन मम्मी गांव छोड़कर शहर में आना ही नहीं चाहती। कहती है उनके यहाँ रहने से हम लोग डिस्टर्ब हो जाएंगे।
अरे माँ ऐसा क्यों सोचती है कि उनके यहाँ रहने से हम लोग डिस्टर्ब हो जाएंगे? इतना बड़ा परिवार है उनका, फिर उन्हें वहाँ अकेले रहने की क्या जरूरत है? मम्मी जी यहाँ आएंगी तो बच्चों के साथ उनका मन भी लगा रहेगा। सिया के बार बार कहने पर वरदान अपनी माँ को गांव से शहर बुला लेता है। वरदान और सिया दोनों ही नौकरी करते थे और उनका तीन साल का बेटा घर पर आया के साथ रहा करता था। सिया सुबह का खाना बनाने के बाद ऑफिस के लिए निकल जाती थी। शाम को सिया के लौटने पर आया रेखा अपने घर लौट जाती थी और उसके बाद मुन्ना के साथ वो घर के बाकी काम भी संभाला करती थी।
अरे सिया, अब तो तेरी सास गांव से आ गई है, अब तो रेखा की छुट्टी कर दे, तेरे दस हजार बच जाया करेंगे।
अरे नहीं नहीं, छोटे बच्चों के साथ ना बड़ा बंधन हो जाता है। अगर मैंने रेखा को हटा दिया तो मम्मी जी पूरे दस घंटे के लिए घर में कैद होकर रह जाएंगी।
अरे तो काम ही क्या है उनके पास पोते पोतियों को खिलाने के अलावा?
अरे छोड़ ना ये सब। घर पहुंचकर मम्मी जी, अपार्टमेंट में नीचे एक जगह योगा क्लासेस होती है, मैंने आपका भी वहां पर एनरोलमेंट करवा दिया है। कल से आप सुबह एक घंटे के लिए वहां योगा करने जाया कीजिए, आपकी सेहत अच्छी रहेगी। और वहीं नीचे पार्क में ना एक मंदिर भी है। वरदान बता रहा था कि आप गांव में रोज मंदिर जाती थी, तो आप यहाँ भी अपनी पूजा पाठ बड़े आराम से कर सकती हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे बता दीजिए, संकोच की कोई बात नहीं है। अरे नहीं नहीं बेटा, इतना बड़ा घर है तुम्हारा, मुझे यहाँ किसी बात की कोई दिक्कत नहीं है। घर का बाकी सब काम तो काम वाली ही कर जाती है। मुन्ना के लिए भी तुमने रेखा को रखा हुआ है। मैं तो पूरा दिन घर में बैठे बैठे बोर हो जाती हूँ। इसमें बोर होने जैसी क्या बात है मम्मी जी, आपके रूम में एक टीवी लगवा देती हूँ, आप उसमें भजन कीर्तन कथा जो भी सुनना चाहे सुन सकती हैं। प्रेमा को शहर आए अब कुछ दिन बीत गए थे। धीरे धीरे उसका परिचय आसपास में रहने वाली हम उम्र महिलाओं के साथ हुआ, तो उसने मंदिर में भजन कीर्तन करने वाली मंडली ज्वाइन कर ली। अब जहां भी सत्संग या कीर्तन होता, प्रेमा भी अपनी मंडली के साथ वहां पहुंच जाती।
सिया, आज ऑफिस के बाद थोड़ा रुकना, सब लोग मूवी देखने चल रहे हैं।
अरे नहीं नहीं, मुझे घर जाकर खाना बनाना होता है, मम्मी जी मेरा वेट कर रही होंगी।
क्या यार तेरी मम्मी जी पूरा दिन घर में खाली तो रहती है, क्या एक टाइम खाना भी नहीं बना सकती? गांव में तो अपना खाना बनाकर खाती होंगी ना।
देख स्वाति, इस बारे में मैं कुछ बात नहीं करना चाहती। फिलहाल मुझे लेट हो रहा है, मैं घर के लिए निकल रही हूँ। सिया की बात सुनकर स्वाति को बड़ी हैरानी होती है।
बड़ी अजीब बात है, अब तो इसकी सास भी आ गई है, उसके बाद भी इसने बच्चे की देखभाल के लिए आया को लगा रखा है और सुबह शाम खाना भी बेचारी यही बनाती है। ऐसे ससुराल वालों के साथ रहने का क्या फायदा जो बहू को जरा सा भी सपोर्ट नहीं कर सकती।
सही कह रही है यार, अगर मेरी सास ऐसी होती ना तो मैं तो चार दिन भी उसके साथ ना रहती और वापस उन्हें गांव भेज देती। अरे जब मुझे किसी काम में मदद ही नहीं मिल रही तो फिर साथ रहने का क्या फ़ायदा। तीन दिन बाद सिया और वरदान की शादी की सालगिरह थी। शादी की सालगिरह मनाने के लिए उन्होंने अपने कुछ खास दोस्तों को अपने घर बुलाया हुआ था। सभी मेहमान घर पर जमा होने लगे थे। तभी सिया की सास प्रेमा बाहर से आती है। अरे मम्मी जी आ गई आप, कैसा रहा आपका सत्संग? बहुत अच्छा रहा बेटा, बहुत आनंद आया। आप बैठिए, मैं आपके लिए चाय भिजवाती हूँ। प्रेमा अंदर वाले कमरे में जाकर आराम करने लगती है।
अरे सिया, आज तेरे घर में पार्टी है और तेरी सास बाहर घूम रही है।
अरे यार सब बहाने, घर में रहती तो सिया के साथ काम ना करवाना पड़ जाता। ऐसे भी क्या इमरजेंसी थी कि आज ही उन्हें सत्संग में जाना था। बेटे बहू की शादी की सालगिरह दिन तो घर में रुक ही सकती थी।
मैंने तो सिया को पहले ही कहा था, अब तेरी सास आ गई है तो कुछ काम उनके ऊपर भी छोड़ दिया कर। तू जिम्मेदारियां उनके ऊपर डालेगी तभी वो कुछ काम में हाथ बटाएगी। लेकिन सिया ने तो शुरुआत से ही उनकी आदत बिगाड़ रखी है।
सिया की सहेलियों की बात प्रेमा के कानों में पड़ जाती है। आज तो मेरी बहू मुझसे बहुत अच्छे से बात कर रही है, लेकिन अगर ये अपनी सहेलियों की बातों में आ गई तो मेरा इस घर में एक एक दिन काटना मुश्किल हो जाएगा। इससे पहले कि सिया के मन में ये सारी बातें बैठे, मैं खुद ही घर के काम करना शुरू कर देती हूँ। सिया अपनी पार्टी का मज़ा खराब नहीं करना चाहती थी, इसलिए वो किसी भी बातों का जवाब नहीं देती। अगले दिन सिया ऑफिस से वापस आई तो उसने देखा कि सास प्रेमा कीर्तन के लिए मंदिर नहीं गई है, बल्कि रसोई में खड़ी सब्जी बना रही है। अरे मम्मी जी, आप मंदिर नहीं गए आज? खाना तो मैं आकर बना ही लेती हूँ ना, आप क्यों बना रही है खाना? नहीं बेटा, मैंने मंडली वालों को मना कर दिया है, अब मैं मंदिर में कीर्तन के लिए नहीं जाया करूंगी। अरे लेकिन हुआ क्या है? आपका किसी से झगड़ा हुआ है क्या? नहीं बेटा, मेरा किसी से झगड़ा क्यों होगा? हम तो वहाँ भगवान का नाम लेने के लिए जाते हैं, लड़ाई झगड़ा क्यों होने लगा वहाँ? बस मैंने सोचा है कि अब मैं घर में रहकर तेरे साथ घर के कामों में मदद कराया करूंगी। और वैसे भी पूरा दिन खाली बैठे बैठे परेशान हो जाती हूँ। मैंने रेखा को भी मना कर दिया है, कल से मुन्ने को ना मैं ही संभाल लिया करूंगी।
सिया को सास प्रेमा की बातें कुछ अजीब सी लग रही थी। जैसे ही वो अपने कमरे में गई तो उसने देखा कि सासू माँ ने वॉशिंग मशीन में सारे कपड़े धोकर आयरन भी कर दिए हैं। सच सच बताइए मम्मी जी, कुछ तो ज़रूर हुआ है। लग रहा है आज पूरा दिन आपने आराम ही नहीं किया, पूरा दिन बस काम ही करती रही। आपको मेरी कसम है मम्मी जी, सच बताइए, क्या आपको मेरी कोई बात बुरी लगी है? अरे नहीं बेटा, तू तो मेरी बेटी है, मैं तेरी बात का बुरा कैसे मान सकती हूँ? लेकिन ये बात भी तो सच्ची है ना कि मैं पूरा दिन घर में खाली पड़ी रहती हूँ और घर की किसी जिम्मेदारी में हाथ भी नहीं बटाती। इसलिए मैंने सोचा तू बाहर काम करती है तो अब से मैं घर संभाल लिया करूँगी। अच्छा तो ये बात है। ज़रूर आपने उन लोगों की बातें सुन ली है जो कह रहे थे कि मेरी सास घर का कोई काम नहीं करती। आ, हाँ बेटा, लेकिन मुझे उनकी बात गलत नहीं लगी। मैं जब से शहर आई हूँ मैंने कभी कोई काम नहीं किया, बस अपनी ही मस्ती में मगन रही। कभी योगा, कभी मंदिर, कभी वॉक। मुझे सोचना चाहिए था कि बहू बेटे के साथ रहना है तो मुझे भी कुछ जिम्मेदारियां बांटनी चाहिए। मम्मी जी, क्या लगता है आपको, मैंने आपको शहर से यहाँ घर के काम और मुन्ना की देखभाल करवाने के लिए बुलवाया था? अरे बेटा देख, मेरी सारी सहेलियां अपने पोते पोते को संभालती हैं। अब अगर दादी नहीं संभालेगी तो कौन संभालेगा? इसमें कोई बुराई भी तो नहीं है। आप गलत समझ रही हैं मम्मी जी, मैंने आपको शहर इसलिए बुलवाया था ताकि आप यहाँ आकर अपनी ज़िंदगी सुकून से जी सके। अगर यहाँ आकर भी आपको दिन में 24 घंटे काम ही करते रहना है तो फिर हमारे यहाँ साथ रहने का क्या फ़ायदा हुआ? और अब आपकी उम्र कोई घर के काम करने या बच्चों की जिम्मेदारियां संभालने की नहीं है। वरदान ने मुझे बताया है आपने अपनी सारी ज़िंदगी बहुत ही मेहनत और संघर्ष के साथ बिताई है, इसलिए अब आप बस अपनी ज़िंदगी चैन और सुकून से बिताइए। जैसे आपने अपने बच्चों को पालने के लिए मेहनत की, वैसे ही अब अपने बच्चों के लिए मेहनत करने की हमारी बारी है और हम खुशी खुशी ये जिम्मेदारियां निभा भी रहे हैं। माँ जी, इस घर को एक माँ की ज़रूरत है, नौकर की नहीं। और एक बात बताइए, जब तक आप गांव में रह रही थी क्या ये घर नहीं चल रहा था? तो जैसे ये घर पहले चल रहा था अब भी चल सकता है। आपको काम की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अरे लेकिन बेटा ये भी तो सही है ना कि घर के कामों में घर के हर सदस्य को मदद करनी चाहिए। जब मुझे मदद की ज़रूरत होगी मैं आपको बता दूंगी मम्मी जी, आप बेफिक्र रहिए। बेटे बहू के साथ रहने वाले सास ससुर उनके नौकर नहीं होते। आपकी अपनी ज़िंदगी है, अपनी पसंद और नापसंद है, और आप अपना जीवन अपने तरीके से जीने के लिए पूरी तरह स्वतंत्र हैं। यहाँ शहर में मैं आपको आठों घंटों के लिए घर में कैद नहीं रख सकती, वो भी इसलिए क्योंकि आपको मेरा बच्चा संभालना है। आप तो बस मुन्ना के साथ खेलिए और रेखा पर नजर रखिए, उससे कहकर काम करवाइए, बस आपकी इतनी ही जिम्मेदारी है। अपनी बहू के ऐसे विचार जानकर प्रेमा हैरान रह गई थी।
बहू की घुटन। आरती अपने पति विशाल, दो बच्चे नेहा और अमित के साथ रहा करती थी। आरती अपनी छोटी सी फैमिली के साथ बहुत खुश थी। ऐसे ही एक दिन।
विशाल जी, दोनों बच्चे स्कूल जाने के लिए तैयार हो चुके हैं। आप कब तैयार होंगे? मुझे भी कॉलेज जाना है। आज से बच्चों के एग्ज़ाम शुरू हो रहे हैं ना, बहुत सारा काम है मेरे पास।
बस दस मिनट दे दो आरती।
इस तरह से विशाल फटाफट तैयार होकर अपने दोनों बच्चों को लेकर निकल जाता है और रास्ते में अपने बच्चों को स्कूल छोड़कर ऑफिस चला जाता है। तो वहीं दूसरी ओर आरती भी घर का काम करके कॉलेज के लिए निकल जाती है। शाम को जब विशाल घर आता है तो वो देखता है कि उसके आने से पहले ही आरती ने सारा काम कर रखा है। ये देखकर विशाल आरती से कहता है,
आरती कभी कभी तो मैं ये सोचता हूँ कि अगर तुम ना होती तो मैं अकेले क्या करता।
क्या हुआ? आप ऐसा क्यों कह रहे हैं?
अरे यार, तुम सुबह घर का सारा काम करके जाती हो, फिर कॉलेज जाकर बच्चों को पढ़ाती हो, दोपहर में कॉलेज से आते हुए हमारे बच्चों को स्कूल से घर लेकर आती हो, फिर बच्चों को संभालती हो, फिर दोबारा से घर का सारा काम करती हो और रात में मुझे भी संभालती हो। आखिर इतना सब कुछ तुम इतनी आसानी से कैसे मैनेज कर लेती हो?
विशाल की ऐसी बातें सुनकर आरती को बहुत अच्छा लगता है। वो मुस्कुराने लगती है। अब वो चारों बैठकर एक साथ खाना खा ही रहे होते हैं कि तभी विशाल के फोन पर उसकी माँ गंगा का फोन आता है।
कैसा है बेटा? शहर जाकर तो तू बूढ़े माँ बाप को भूल ही गया।
ऐसा नहीं है माँ, और वैसे भी ये घर भी तो आप ही का है। आप और पिताजी जब चाहे यहाँ आ सकते हैं। मुझे थोड़ा टाइम नहीं मिल पाता ना, बस इसलिए मैं गांव नहीं आ पा रहा हूँ, पर आप दोनों जब चाहे यहाँ आ सकते हैं।
अगर ऐसा है तो तू हमारी कल की ही टिकट निकाल दे। वैसे भी बहुत दिन हो गए अपने पोता पोती को देखे।
अब विशाल अपने माता और पिता के आने का सारा इंतजाम कर देता है और बहुत जल्द गंगा अपने पति सुरेश के साथ अपने बहू बेटे के घर आ जाती है। वहां वो देखती है कि उसकी बहू साड़ी ना पहनकर सूट, जीन्स आदि पहन रही है। साथ ही दोनों हस्बैंड वाइफ बाहर काम करने जा रहे हैं और अपनी लाइफ जी रहे हैं। ये देखकर गंगा को अपनी बहू से नफरत होने लगती है।
यहाँ मजे से जी रही है, इसीलिए तो गांव में सास ससुर के पास रहना नहीं चाहती। अगर गांव में रहती ना तो हम इसे ऐसे कपड़े पहनने नहीं देते, अरे घर से निकलने ही ना देते।
क्या गंगा, तुम बेकार ही बहू से और उसके काम से जल रही हो। यह आजकल की दुनिया है, समय के साथ खुद को भी बदलो। हमारे समय पर बात कुछ और थी और अब के समय पर बात कुछ और है। अब लड़का लड़की किसी एक दूसरे से कम नहीं। और वैसे भी क्या हुआ अगर हमारी बहू बाहर जॉब करती है तो?
अजी आपको फर्क नहीं पड़ता होगा बहू के इन हरकतों से, पर मुझे बहू के चाल चलन जरा भी पसंद नहीं। इस बारे में मुझे अपने बेटे से बात करनी ही होगी।
गंगा को आए अभी महीना भर नहीं होता कि वो अपने बेटे की कान भरना शुरू कर देती है। वहीं दूसरी ओर जब आरती कॉलेज चली जाया करती, तब उसकी गैर मौजूदगी का फायदा उठाकर गंगा अपनी पोता पोती के भी कान भरती।
अरे मेरी पोती कितनी प्यारी है, मम्मी का कितना कहा मानती है। और एक तेरा वो छोटा भाई अमित, मम्मी पापा का कोई काम नहीं करता, फिर भी मम्मी पापा न जाने उसी से क्यों इतना ज्यादा प्यार करते हैं।
नहीं दादी, मम्मी तो बहुत अच्छी है। मम्मी हम दोनों से प्यार करती हैं। आपको पता है, मम्मी जब भी बाहर जाती हैं तो वहाँ से मेरे लिए कुछ ना कुछ ज़रूर लेकर आती हैं।
अच्छा, अगर ऐसा है तो आज तुम अपनी मम्मी से गुड़ पट्टी लाने को कह दो, देखते हैं तुम्हारे लिए मम्मी गुड़ पट्टी लाती है या नहीं।
गंगा के कहने पर अब नेहा आरती को फोन करती है और कहती है,
मम्मी आज मुझे ना गुड़ पट्टी खानी है, आप मेरे लिए प्लीज़ लेकर आना।
<laughs> नेहा बेटा, गर्मियों में गुड़ पट्टी नहीं मिलती, मैं तुम्हारे लिए आइसक्रीम लेकर आऊंगी। वैसे भी तुम्हें आइसक्रीम बहुत पसंद है ना?
नहीं, मुझे गुड़ पट्टी ही खानी है। अगर आप मेरे लिए गुड़ पट्टी नहीं लेकर आई तो मैं आपसे बात नहीं करूंगी।
इस तरह से नेहा आरती से नाराज हो जाती है और फोन रख देती है। शाम को जब आरती अपने दोनों बच्चों के लिए आइसक्रीम लेकर आती है तो नेहा आइसक्रीम फेंक देती है और अपनी माँ से कहती है,
आप बहुत गंदी है, आप सच में मुझसे प्यार नहीं करती, आप सिर्फ अमित से प्यार करती हैं। तभी तो अमित के कहने पर आप आइसक्रीम लेकर आई और मेरे गुड़ पट्टी मांगने पर भी गुड़ पट्टी नहीं लेकर आई। मैं आपसे कभी बात नहीं करूंगी, आपसे कट्टी हूँ मैं।
इस तरह से नेहा नाराज होकर चली जाती है। ये सब देखकर गंगा को बहुत खुशी होती है, लेकिन जब आरती अपनी सास के चेहरे पर मुस्कुराहट देखती है तो वह समझ जाती है कि इन सब के पीछे कहीं ना कहीं उसकी सास का हाथ है। पर आरती सारी बातों को नज़रअंदाज कर देती है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और उसके दोनों बच्चे उससे बातचीत कम कर देते हैं। तो वहीं दूसरी ओर विशाल भी थोड़ा चिड़चिड़ा रहने लगता है। ऐसे ही एक दिन रात को आरती दूध लेकर अपनी सास के कमरे में जाती है, जहां वो देखती है,
बेटा तू मान या ना मान, पर सारी गलती बहू की है। तूने उसे सर पर चढ़ा रखा है, तभी वो इतना ज्यादा उड़ रही है।
माँ अब फिर शुरू हो गई। मैंने आपको समझाया था ना, बताया था ना कि आरती सिर्फ इस घर को चलाने के लिए, हमारे बच्चों की अच्छी परवरिश के लिए काम कर रही है। टीचर की नौकरी में क्या बुराई है माँ?
बेटा काम करने में कोई बुराई नहीं, पर बुराई है बहू के कपड़ों में। इस चीज में बुराई है कि वो तुम्हें और अपने बच्चों को टाइम नहीं देती। बुराई इस चीज में है कि वो घर की जिम्मेदारी, एक माँ की और बीवी की जिम्मेदारियों को सही से नहीं संभाल रही।
गंगा के मुंह से ऐसी बातें सुनकर आरती के दिल को बहुत ठेस पहुंचती है। आरती फैसला लेती है कि अब से वो कॉलेज नहीं जाएगी। इस तरह से आरती कॉलेज जाना बंद कर देती है और विशाल के पूछने पर आए दिन कोई ना कोई बहाना मार देती। ये सब देखकर विशाल को शक होता है और वो आरती से कहता है,
आरती, तुम्हें तो बच्चों को पढ़ाना बहुत पसंद था ना, क्या हुआ, तुमने कॉलेज जाना क्यों बंद कर दिया?
मैंने बताया ना कि अब मैं अपने बच्चों को थोड़ा समय देना चाहती हूँ और वैसे भी अब मन नहीं करता बाहर जाने का, मैं बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ।
तुम ये सब कुछ माँ के कहने पर तो नहीं कर रही हो ना? आरती, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि जब मैं तुम्हारे साथ हूँ तो तुम इस तरह से घुट घुट कर क्यों जी रही हो? तुम्हें मेरी तरफ से पूरी छूट है, तुम अपनी जिंदगी जैसे जीना चाहती हो वैसे जियो। इस तरह से विशाल आरती को सपोर्ट करता है और अगली सुबह वो अपने माता पिता के जाने की पूरी तैयारी कर देता है। जब गंगा इतने सारे बैग देखती है तो विशाल से पूछती है,
अरे विशाल बेटा, इतने सारे बैग, कोई कहीं जा रहा है क्या?
हाँ माँ, आप और पिताजी फिर से गांव जा रहे हैं और इस बार आपसे विनती है कि जब आप इस घर में आए तो इस घर को हमारा घर समझ कर आए। मैं नहीं चाहता कि आप मेरे छोटे से खुशहाल परिवार को तोड़े। आप जब से यहाँ आई हैं तब से कुछ ना कुछ गलत ही हो रहा है। आप कभी मेरे बच्चों को उनकी माँ के खिलाफ भड़का रही हैं तो कभी मुझे मेरी बीवी के खिलाफ। आपको क्या लगता है कि मुझे कुछ समझ में नहीं आता?
विशाल बेटा, ये तो क्या कह रहा है? मैं तो जो भी कह रही थी तेरी भलाई के लिए कह रही थी, और अगर तू अपनी बीवी पर लगाम देगा तभी तो तेरी बीवी तेरे काबू में रहेगी।
चुप करो गंगा, मेरा बेटा बिल्कुल सही कह रहा है। लगाम मेरे बेटे को बहू पर नहीं बल्कि मुझे तुम पर देनी चाहिए। यह सब कुछ मेरी ही ढील का नतीजा है कि तुम आज मेरे बेटे के घर को उजाड़ने पर लगी हो। तुम उसका परिवार तहस नहस करो, इससे तो अच्छा होगा कि तुम मेरे साथ गांव ही चलो।
इस तरह से विशाल अपने माता पिता के गांव जाने का बंदोबस्त कर देता है और सुरेश भी गंगा को अपने साथ गांव ले जाता है, जिसके बाद विशाल अपने छोटे से परिवार के साथ फिर से खुशहाल जीवन जीने लगता है और आरती भी घुट घुट कर जीना बंद कर देती है।